मैं गाउं का तो उम्झे शेहर का बनाने चली थी मैं खेट की मिट्टी तो वो फूल की कली थी मैं गाउं का पथर तो वो शेहर का नगीना सा वो इसी का अराम तो मैं दूप में तपकता हुआ पसीना सा वो पब की फैन मैं तो रागनी पर भी जुमा हूँ वो होगी फलेवर तो मैं भी देशी उके गदुमा हूँ काम का जुनून जोरो सोरो से सर पर चा रहा है पहले इतने सारे आप बहन कराए अब पबजी भी करवा दी क्या बात है मोदी जी कि हार का स्वाद जिन्दगी में हर कोई चकता है राशी बहन एक बात बताओ ये बिना चने के गैस पे कुकर कोन रखता है तीशर्च के दो वहन कि बच्चा कितना भी बिगडे हम एंडल कर लेंगे हमारे पास लिंक बेजते हो आपको लगता है हम और ने क्लास एटेंड कर लेंगे जहां पर सीती बात मूँ पर बोली जाती है ये इंडिया है जनाब यहां लड़की गल्फरेंड बनने से पहले दोस्तों की बापी बन जाती है बाई वो देख बापी जा रही है दियर बैस फ्रेंड माना तुने मेरी जिंदगी के सारे दुप-दर्द बगा दिये पर मुझे जिनदगी में कुछ बढ़ा करना था तुने जिंदगी में आके अलगवा दिये जहां दिखे जूला जूल जाओ और अगर गलती से दे दिये अपने बेस्ट फरेंड को पैसे, तो भूल जाओ पैसा पर पाद कि लाइफ में, बाभुश होना बोलने वाले बोई फरेंड गर्रफरेंड हो या ना हो पर कुटा कुटी बोलने वाले बेस्ट फरेंड ज़रूर होने चाहिए कि जिसमें तो यूही बदनाम है आज के जमाने में तो लोग आखों याखों में इज़त लूट लेते हैं अकड़ बंबेगो नंबर थेटी सो या पूरे सो रिष्तेदार तो सिर्फ एक ही बात बोलेंगे बेटा नंबर कम है थोड़ी और मेहनद करो ये एक फैक्ट है तुम महंगी से महंगी चीज़े पहन लो तुमारे दोस्त को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा वो वक्त आने पर जान दे देगा तुमारे लिए पर तुमारी तारीफ कभी नहीं करेगा वो लोग जो एक्जाम में जिटिंग के भरो से बैट रे थे उनके भी उचे हुए कद जब से दसवी बारवी और कोलेज की परिक्षाई हूं यह रद अपना टाइम हा गया जब किसी से दिल लगेगा ना तो यकीन मानो कई और दिल नहीं लगेगा तु पेला पेला प्यार याँ बंजा तुझे देखते ही घाल हो जाए तु दिखने में ना बिलकुल कोकिला बेन है पल मेरी साड़ी पर जूस की रहा और मैं दुबारा नहने गई थी पब जी वालो का हाल कि किसी के जिंदिगे में इतनी बुरी नजर में मड़ा लो टिक टोक बैन हुआ चलता है पर पब जी भी बैन करवा दी थक चुका हूं दोस्तों के जूट सुन सुनके न और जूट सुनने के शमता है इतिहास गवा इस बात का कि दोस्तों के साथ गोवा जाने का प्लैन कैंसल होने के लिए भनता है आजकल के लोगों की सोच भी क्या बेमिसाल है लड़की अपने घर की हो तो इज़त और दूसरों के घर की हो तो वा क्या माल है उसके जैसी ममता कहां होती है जिसकी ना में भी हां होती है लोके भाई सही कहते है कि इस दुनिया में सबसे बड़ा योद्धा मां होती है कपड़ा वक्त इंसान और उनके वादे बदल जाएंगे तुम्हें बुरे वक्त पे तो आने दो तुम्हारे साथ रहने वालों के इरादे बदल जाएंगे